नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे अटल बिहारी बाजबैजी की लिखी हुई बहुत ही बहतरीन कवीता जिसका शिशक है उमर की ऐसी तैसी घर चाहे कैसा भी हो घर चाहे कैसा भी हो उसके एक कोने में खुल कर हसने की जगा रखना सूरज कितना भी दूर हो उसको घर आने का रस्ता देना कभी कभी छट पर चड़कर तारे अवश्य गिनना हो सके तो हाथ बढ़ा कर चांद को छूने की कोशिश करना अगर हो लोगों से मिलना जुलना तो घर के पास पडोस जुरूर रखना भीगने देना बारिश में उचल कूद भी करने देना हो सके तो बच्चों को एक कागिच की किष्टी चलाने देना कभी हो फुर्सत आसमान भी साफ हो तो एक पतंग आसमान में चड़ाना हो सके तो एक छोटा सा पेच भी लडाना घर के सामने घर के सामने रखना एक पेच उस पर बैठे पक्षियों की बातें अवश्य सुनना घर चाहे कैसा भी हो घर के कोने में खुल कर हसने की जगा रखना चाहे जिधर से गुजरिये मीठी सी हर चल मचा दीजिये उमर का हर एक दोर मजेदार है अपनी उमर का मजा लीजिये जिन्दा दिल रहे जनाब ये चेहरे पे उदासी कैसी वक्त तो बीथ ही रहा है उमर की ऐसी की तैसी उमर की ऐसी की तैसी तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों अटल बिहारी बाजबाई जी के लिखे ये शब आपको ज़रूर पसंद आए होंगे और ये बिलकुँ सही है बिलकुँ सच है कि उमर की ऐसी की तैसी दिल तो बच्चा है जनाब इसे ऐसी ही बहला के रखी और जिन्दगी के मजे लेजी हसते रहे मुस्कुराते रहे अगली वीडियो में फिर मुलाकात करेंगे तब तक नमस्कार धन्यवाद